हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल आदाब नमस्कार वणक्कम। कैसे आप लोग? मैं हूँ आपका अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA। और uh, कोई बताना चाहता हूँ। और पता नहीं क्यों एक मेरी इंट्यूटिव पावर है या आ, क्या है पता नहीं मैं सही हूँ या गलत हूँ लेकिन मुझे आपको आगाह करना मेरा काम है। और हालाँकि आप इसमें बहुत ज़्यादा हद किसी हद तक आ, कुछ कर नहीं सकते लेकिन फिर भी अगर आपको इस प्रॉब्लम का पता हो तो शायद आप बच भी सकते हैं जल्दी एटलीस्ट सीरियस होने से बच सकते हैं। जैसा कि अभी कोविड का ज़्यादातर लोग कोविड के उसमें है कि कोविड की थर्ड वेव आएगी, कोविड की थर्ड वेव आएगी और हम ज़्यादातर लोग कोविड से डर रहे हैं थर्ड वेव आने से। पर मुझे ऐसा लगता है कि शायद कोविड की जगह कुछ और भी आ सकता है। जी हाँ, कुछ और भी आ सकता है। और जो मैं देख रहा हूँ, जो मैं फील कर रहा हूँ, जो केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं और बारिश जो है वो लगातार रुकने का नाम नहीं ले रही है। बहुत भयंकर तरीके से बारिश हुई है दिल्ली में और बाकी राज्यों में भी ये केसेस चल रहे हैं। मैं बात कर रहा हूँ एक ऐसे बुखार की जो जिसके सिम्टम क्या होता है वो बता दूँ पहले। बुखार जनरली मच्छर काटने से होता है और सिम्टम होते हैं, एक तरह का वायरल फीवर ही है ये भी, और लेकिन इसमें सिम्टम जनरली होते हैं कि आपको फीवर आएगा, हाई ग्रेड फीवर भी आ सकता है, बॉडी एक होगा, कमर दर्द होगा, उल्टियाँ लग सकती हैं, रैशेस हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा वीकनेस होती है कई बारी। और कॉम्प्लिकेशन, मैं बात कर रहा हूँ डेंगू फीवर की। यस, पहले बता दूँ मैं बात कर रहा हूँ डेंगू फीवर की। मुझे ऐसा लगता है पता नहीं क्यों कि आने वाला जो अक्टूबर है या नवंबर है, यहाँ पे जो अभी बारिश हो रही है, जो इसके बाद जो घमासान मचने वाला है मच्छर को लेके, तो सबसे ज़्यादा डर मुझे डेंगू फीवर का ही है, क्योंकि अभी भी डेंगू के पेशेंट काफ़ी आने शुरू हो चुके हैं। आज से करीब 10-12 साल पहले ऐसा हुआ था जब डेंगू का एक भयंकर तूफान आया था और कोई भी हॉस्पिटल में बेड नहीं मिल रहे थे। मुझे अभी भी याद है वो मंज़र, और एक तरह की वो भी एक वेव थी, डेंगू की वेव। तो मैं सिर्फ इसी बात से डर रहा हूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि हम कोविड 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 करते रह जाएं और यहाँ पे कोई और आ जाए, क्योंकि अक्टूबर नवंबर का महीना बीमारियों के लिए बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि बारिश के बाद जो बारिश का असर आता है, अगर बारिश कम होती है तो डेंगू भी कम होता है, अगर बारिश ज़्यादा होती है तो डेंगू भी ज़्यादा होता है, मच्छर ज़्यादा होता है। तो इस बार जो बारिश हुई है बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, बहुत भयंकर तरीके से हो रही है, एक ही दिन में बहुत ज़्यादा बारिश होती है, बहुत हैवी बारिश होती है, तो उसकी वजह से जल भराव हो जाता है और मच्छर पैदा हो रहे हैं। तो ये मुझे ऐसा लगता है पता नहीं क्यों कि डेंगू का आ, कुछ पंगा ना हो जाए आने वाले समय में, हम सिर्फ कोविड कोविड करते रह जाएं। तो हालांकि एक चीज़ और भी मैं देख रहा हूँ कि जब ये डेंगू मलेरिया ये सब चलता है तो कोविड गायब हो जाता है। कुछ क्रॉस इम्यूनिटी है कि एक, मैंने पहले भी बोला था कि एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती, कुछ ऐसा ही हो रहा है यहाँ पे भी कि अगर कोविड नहीं है और कोविड की वजह से लोगों की इम्यूनिटी भी सप्रेस हो चुकी है। तो अब जो डेंगू आएगा वो शायद हमारी इम्यूनिटी पे और बुरा असर डालेगा तो शायद कॉम्प्लिकेशन कॉम्प्लिकेटेड डेंगू फीवर के ज़्यादा आ सकते हैं। पहले अगर सिंपल डेंगू फीवर होता था, इस बार थोड़े कॉम्प्लिकेटेड आ सकते हैं क्योंकि हमारी इम्यूनिटी थोड़ी बदल गई है कोविड की वजह से। और जिन लोगों को पहले कोविड हुआ है, उनकी इम्यूनिटी भी चेंज हो चुकी है। तो कईयों को शुगर हो गई है तो कईयों को ये हो गया। तो कुल मिला के इस बार जो डेंगू है, अगर आएगा तो थोड़ा ख़तरनाक हो सकता है। आपको बच के रहना पड़ेगा। पहली चीज़ तो सावधानी रखें, पानी को इकट्ठा ना होने दें, वो सबको पता है। ठीक है, लेकिन मेरा काम है कि बच्चों को अगर घर से बाहर भेज रहे हैं तो पूरे कपड़े पहना के भेजें खेलने के लिए। और अभी थोड़े दिनों के लिए अगर पार्क वार्क भेजना बंद कर दें बच्चों को तो बहुत अच्छी बात होगी। मैं सच बता रहा हूँ, अगर आप भी जाएँ तो पूरे कपड़े पहन वहन के जाएँ और अगर घर में जगह है तो घर में कुछ योगा मेडिटेशन एक्सरसाइज वगैरह कर लें तो ज़्यादा बेटर है एक आध महीने के लिए, क्योंकि ये महीना मच्छर से जुड़ी बीमारियों के लिए। और अभी एक ही मैंने अभी देखा एक पेशेंट में जहाँ पे डेंगू भी था, मलेरिया भी था, सब कुछ था और इवन टाइफाइड भी था, सारे टेस्ट पॉजिटिव आ रहे थे, हालाँकि पेशेंट ठीक हो गया, लेकिन अभी जहाँ पेशेंट को वॉमिटिंग आ रही है और आप टेस्ट नहीं कराते हो तो वॉमिटिंग के बाद कई बार पेशेंट लो बीपी में चले जाते हैं, जिनको डेंगू शॉक सिंड्रोम बोलते हैं, उसमें पेशेंट को बचा पाना कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है। एक कॉम्प्लिकेशन ये होती है कि डेंगू के बाद बीपी लो हो सकता है, जिसको डेंगू शॉक सिंड्रोम बोलते हैं। दूसरा प्लेटलेट काउंट कम हो सकते हैं, जिसकी वजह से ब्लीडिंग हो सकती है। और तीसरा पेट में पानी भर जाता है, बॉडी में सूजन आ जाती है। तो ये दो तीन कॉम्प्लिकेशन होती है, सांस लेने में भी दिक्कत हो सकती है अगर पानी ज़्यादा भर जाए पेट बॉडी के अंदर तो फ्लूइड ओवरलोड हो जाता है। तो आ, कुल मिला के मैं यही बोलूँगा, अगर फीवर आ रहा है और वॉमिटिंग आ रही है तो इसको हल्के में ना लें इस समय, खास तौर से इस समय, आगे पीछे की बात अलग है, लेकिन इस समय आपका जिसको आप गैस्ट्रोएंटराइटिस समझ रहे थे, हो सकता है वो डेंगू। तो डेंगू में कई बार बहुत भारी पड़ जाता है, एक बार बीपी डाउन हो जाए तो बहुत मुश्किल होता है पेशेंट को बचा पाना। मैं सच बता रहा हूँ, डरा नहीं रहा हूँ, आपको आगे कर रहा हूँ कि आप इस समय अगर वॉमिटिंग वगैरह होती है, फीवर आता है, तो इसको डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें, घर बैठ के अपना सेल्फ ट्रीटमेंट मत करें, जो हमेशा हम ज़्यादातर हिंदुस्तानियों की आदत है कि पहले सेल्फ ट्रीटमेंट करते हैं, उसके बाद केमिस्ट से इलाज कराते हैं, फिर छोटे मोटे डॉक्टर पे जाते हैं, फिर ज़्यादा सीरियस हो जाते हैं तो फिर किसी पढ़े लिखे डॉक्टर के पास जाते हैं। ठीक है, तो अक्टूबर नवंबर का महीना पता नहीं, मुझे ऐसा मैंने बोला भी था कि मुझे लगता है अक्टूबर नवंबर में कुछ होने वाला है, क्या होगा पता नहीं, मेरी इंट्यूटिव पावर कहते हैं कुछ अच्छा नहीं है, मैं डरा नहीं रहा हूँ। कोविड से पता नहीं नहीं होगा तो कुछ और ये तमाशा हो सकता है, कुछ और पता नहीं क्या। तो लेकिन डेंगू के पेशेंट बढ़ रहे हैं धीरे धीरे, और अभी जो बरसात, आज भी बारिश बहुत तेज़ हो रही है, इसकी वजह से भी डेंगू और बढ़ेगा, इसका असर आपको नज़र आएगा अक्टूबर नवंबर में। जी हाँ, अक्टूबर नवंबर में। Thank you very much, अपना ख्याल रखिएगा, बाय।